कंप्यूटर अवेयरनेस के इस कोर्स में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर saurabh shukla. यदि आप बीसीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं, कोई भी ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आपका मन है एमसीए एंट्रेंस एग्जाम देने का, तो NIMCET आपकी ज़रूर पहली चॉइस होगी। और यदि आप NIMCET 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो आपने डेफिनेटली उसके फॉर्म भी भर दिए होंगे। पर आप में से कई सारे लोग ऐसे भी होंगे जो NIMCET 2025 की तैयारी कर रहे हैं या 2026 की तैयारी कर रहे हैं या उसके बाद देने वाले। आप सभी के लिए ये कोर्स बहुत ही वैल्यूएबल है और आज का वीडियो तो काफ़ी काम का साबित होने वाला है। अगर आप 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो बस इस वीडियो को ज़रा ध्यान से देखिए, क्योंकि इसमें आपको इस एग्ज़ाम के बारे में कुछ पता चलेगा और कंप्यूटर अवेयरनेस की तैयारी कैसे करें उसके बारे में भी पता चलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो इस बात पर बेस्ड है कि NIMCET 2024, जी हाँ, NIMCET 2024 खास तौर पे इसमें कुछ नए नियम आए हैं। ये नए नियम क्या हैं इसके बारे में हम लोग जानेंगे। एग्ज़ाम को कैसे प्रिपेयर करना है, एग्ज़ाम को कैसे अटेम्प्ट करना है, because 8 जून को इसका पेपर होने वाला है। तो डेफिनेटली जो लोग 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन लोगों ने फॉर्म फिल कर दिया होगा, लेकिन अगर कोई 2025 के लिए भी प्रिपेयर कर रहा है तो उसके लिए भी ये जानकारी बहुत अहम है, क्योंकि वो साल भर की प्रिपरेशन करने के बाद इस एग्ज़ाम को देने वाले हैं। तो सबसे पहले आज का जो हमारा मकसद है वो है Syllabus and Strategy. चलिए देखते हैं। सबसे पहले NIMCET 2024 को टारगेट करते हुए आपको ये बता देना चाहता हूं कि इस बार सेक्शंस जैसे पहले आते रहे हैं सेक्शंस वैसे ही हैं, लेकिन टाइम स्लॉट सबके लिए अलग-अलग डेडिकेट कर दिया गया है। पहले तक आप ये करते थे कि NIMCET exam में मेनली चार चीज़ें होती थी, एक मैथमेटिक्स, एक रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग, तीसरा कंप्यूटर्स और चौथा इंग्लिश। ये चारों पोर्शन मिलकर 120 सवाल का 120 मिनट के लिए यानी 2 घंटे के लिए एक एग्जाम पेपर बनता था। आपकी चॉइस होती थी आप किस सवाल को पहले अटेम्प्ट करें और किसी भी सवाल के बाद आप किसी भी दूसरे सेक्शन के सवाल को कर सकते थे। ये आपकी मर्जी थी कि आप पूरे 120 मिनट सिर्फ मैथ्स का सेक्शन करें या आप अपनी मर्जी से कोई सेक्शन छोड़ दें।
ये सब करने के बाद इन टोटल 1000 नंबर में से आपके मार्क्स कितने आए, इस आधार पे मेरिट लिस्ट बनती है। लेकिन इस बार से थोड़ा सा चेंज कर दिया। चेंजेस ये हुए हैं कि सेक्शंस अलग-अलग कर दिए। पहला जो पार्ट है वो होगा मैथमेटिक्स का। सबसे पहले जब आप एग्जाम देंगे, ऑनलाइन एग्जाम है, तो जैसे ही आपका एग्जाम स्टार्ट होगा मैथमेटिक्स का सेक्शन खुलेगा जिसमें टोटल 50 सवाल होंगे। इन 50 सवालों को आप किसी भी ऑर्डर में कर सकते हैं। 70 मिनट्स आपके पास होंगे इस सेक्शन को करने के लिए। जैसे ही 70 मिनट खत्म हो जाएंगे ये सेक्शन खुद ब खुद हट जाएगा और अगला सेक्शन लॉजिकल रीजनिंग का आपके सामने आएगा। इस सेक्शन के अंदर आपको 30 मिनट में 40 सवाल करने हैं। क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है, सभी सवाल करना ज़रूरी नहीं है टॉप रैंक लाने के लिए। जो सवाल आपको बन रहे हैं वही करिए, क्योंकि सवाल ज़्यादा हैं, समय कम है, तो आपके लिए एक चुनौती समय भी होगा। तो वही सवाल करें जो आपको बन रहे हो, क्योंकि हर सवाल पे, एक सेक्शन के हर सवाल पे मार्क्स तो बराबर ही मिलने हैं। तीसरा सेक्शन कंप्यूटर अवेयरनेस और इंग्लिश को एक ही सेक्शन बना दिया है और इस सेक्शन के अंदर 20 मिनट के अंदर आपको 20 सवाल कंप्यूटर्स के और 10 सवाल इंग्लिश के करने होते हैं। अब देखिए, ये टोटल हो जाते हैं 120 सवाल, ये टोटल टाइम हो जाता है 120 मिनट। लेकिन मार्किंग कैसी है, हर सवाल को वेटेज अलग है। मैथमेटिक्स अभी भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके सवाल का वेटेज कुछ ऐसा है कि एक सही करने पर आपको 12 मार्क्स मिलेंगे और गलत होने पर, एक सवाल के गलत होने पर 3 मार्क्स कटेंगे। यानी आप फॉर्मूला समझ लीजिए, नंबर ऑफ राइट जितने हुए हैं उसमें 12 का मल्टीप्लाई करें, माइनस नंबर ऑफ रॉन्ग जितने हुए हैं उसमें 3 का मल्टीप्लाई करें। ये जो रिजल्ट आएगा ये आपका मैथमेटिक्स में आपके मार्क्स कितने आए वो होगा। मैक्सिमम मार्क्स इसमें हो सकते हैं 600, क्योंकि अगर 50 के 50 सवाल आपने सही कर दिए तो 12 into fifty that is 600, तो 600 मार्क्स आपके आ सकते हैं मैक्सिमम। लेकिन क्योंकि 70 मिनट का ही टाइम है, जैसे ही 70 मिनट ओवर हो जाएगा आपको अगले सेक्शन पे मूव करना ही पड़ता है। और ये अगले सेक्शन में आपके पास हर सही सवाल पे 6 मार्क्स हैं और गलत सवाल पे 1.5 मार्क्स कटते हैं। तो अब ऐसा नहीं हो सकता कि ये लॉजिकल रीजनिंग के जो 30 मिनट्स हैं इस दौरान हम मैथमेटिक्स के बचे हुए सवालों को कर लें, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। इस कारण इस साल का पैटर्न थोड़ा डिफरेंट है और उम्मीद करते हैं आने वाले कुछ सालों में भी इसी तरह का पैटर्न फॉलो किया जाएगा। इसलिए जो लोग 2024 नहीं 2025 की भी तैयारी कर रहे हैं तो इस नए रूल को ध्यान में रखते हुए तैयारी करें। तो कई लोग ये सोचते थे कि हम सब हम सबको छोड़ देंगे, मैथ्स को ही करेंगे क्योंकि उसी का वेटेज सबसे ज़्यादा है, अगर हम ये 600 मार्क्स भी लेकर आ जाते हैं तो हम टॉप रैंक में जगह बना सकते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, आपको ये सेक्शन के लिए अलग डेडिकेटेड टाइम मिलेगा तो इसको भी अटेम्प्ट करना ही है।
तो 240 मैक्सिमम मार्क्स आप इस सेक्शन में ला सकते हैं। तीसरा सेक्शन कंप्यूटर अवेयरनेस और इंग्लिश का है। इसमें कंप्यूटर का वेटेज थोड़ा ज़्यादा है। कंप्यूटर का वेटेज एग्जैक्टली उतना ही है जितना लॉजिकल रीजनिंग के सवालों का वेटेज है, यानी six R minus one point five W. तो इसमें 120 मार्क्स मैक्सिमम लाए जा सकते हैं। इंग्लिश का वेटेज काफ़ी कम है, 10 सवाल आते हैं इसके अंदर और फोर आर माइनस डब्ल्यू इसमें होता है, यानी एक सही सवाल पे आपको 4 मार्क्स मिलते हैं, एक गलत जवाब पे एक मार्क कटता है। तो टोटल मैक्सिमम अगर आपने इंग्लिश पूरा भी कर लिया तो 40 ही मार्क्स आएंगे। पर क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है तो अननेसेसरी आपको गैसिंग नहीं करनी है, अगर आपको आता है तो ही आप लगाइए। अब आपको ये बात तो समझ में आ गई होगी कि जो डिसाइडिंग फैक्टर है वो तो मैथ्स होता है, लेकिन रीजनिंग काफ़ी काफ़ी बड़ी भूमिका है और कंप्यूटर्स की भी काफ़ी बड़ी भूमिका है। तो हमारा ये जो कोर्स है ये कंप्यूटर अवेयरनेस के बारे में है, यानी ये जो कंप्यूटर अवेयरनेस के 20 क्वेश्चंस आने वाले हैं इसका Syllabus इस कोर्स में कवर किया जाएगा। ये कोर्स अगले एक हफ्ते तक चलेगा और एक हफ्ते में हर रोज़ इसका एक नया वीडियो पब्लिश होगा जिसमें कि आप इस कोर्स को पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। तो मैं Syllabus की भी आपको जानकारी दे देता हूं। I hope आपको ये मार्किंग स्कीमा और टाइमिंग समझ में आए होंगे। तो कैसे आपको एग्ज़ाम को देना है, तो उसमें तो सेक्शन में आपके पास कोई चॉइस ही नहीं है, एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन पे आप अपनी मर्ज़ी से स्विच कर ही नहीं सकते हैं। तो यहाँ तो आपके पास जब ये वाला सेक्शन ओपन होगा तो 20 मिनट होंगे और इन 20 मिनट के अंदर इंग्लिश अगर नहीं आती है तो आप उसको मत टच करिए। कंप्यूटर्स के 20 के 20 सवाल आप बना सकते हैं इस कोर्स को करने के बाद। तो देखते हैं कि कंप्यूटर अवेयरनेस में Syllabus में क्या-क्या है। अगर NIMCET 2024 की आप तैयारी कर रहे हैं और जैसा कि अभी से भी अगर हम कैलकुलेट करें तो आपके पास समय एक महीना भी नहीं बचा है फाइनल एग्जाम के लिए, और अगर आप अगले साल की तैयारी कर रहे हैं तो बात अलग है। तो अगर आप ये एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आपको लग रहा है कंप्यूटर्स की बिल्कुल तैयारी नहीं हुई है, कोई बात नहीं, इस एक वीक में रोज़ाना 2 घंटे का समय निकालते हुए भी आप बड़े आराम से कंप्यूटर अवेयरनेस को प्रिपेयर कर लेंगे और इसमें आप मैक्सिमम मार्क्स गेन कर लेंगे, जो कि डिसाइडिंग फैक्टर हो सकता है आपके रैंक के लिए। तो Syllabus क्या है? तो Syllabus में सबसे पहली चीज़ है कंप्यूटर बेसिक। यही सबसे खतरनाक Syllabus है। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर बेसिक्स बोलना बहुत आसान है, लेकिन इसका Syllabus में बाउंड्री खींचना बहुत मुश्किल है। इसमें बहुत कुछ पूछा जा सकता है और कई तो इतनी बेसिक चीज़ें हैं जो कि हमें आउटडेटेड सी लगती हैं, जो हमें थोड़ा सा हिस्ट्री जैसी लगती हैं, जो ऐसा लगता है कि आज की डेट में यूज़ भी नहीं हो रहा है, फिर भी ये सवाल क्यों पूछे जा रहे हैं। डेफिनेटली यहाँ पर गुंजाइश है Syllabus को अपडेट करने की, लेकिन ये बहुत ही फंडामेंटल चीज़ें हैं, कोर चीज़ें हैं और मैं ये मानता हूँ कि कंप्यूटर्स के लिए, कंप्यूटर इंजीनियर बनने के लिए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने के लिए भी ये बेसिक अवेयरनेस आपको होनी चाहिए।
ये बेसिक अवेयरनेस में आपको कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता होना चाहिए, यानी आपका कंप्यूटर हार्डवेयर सिस्टम किन डिवाइसेस से मिलकर बनता है और जो प्रमुख डिवाइसेस हैं वो उनकी फंक्शनिंग क्या है। हमें ये पता होना चाहिए कि सीपीयू क्या होता है और ये कैसे काम करता है। हमें ये पता होना चाहिए कि इंस्ट्रक्शंस कैसे वर्क करती हैं सीपीयू के अंदर। इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बारे में आपको पता होना चाहिए। हम लोग बात करेंगे मेमोरी की। मेमोरी डिवाइसेस बहुत सारे होते हैं हमारे कंप्यूटर के अंदर और ये जो कंप्यूटर सिस्टम पूरा बनता है उसमें कई तरह की मेमोरी डिवाइसेस का अपना अपना रोल है। इनका क्या पर्पस है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इससे जुड़े भी सवाल आते हैं। फिर थोड़ा सा ये बैकअप डिवाइसेस को लेकर भी सवाल आते हैं। तो ये कंप्यूटर बेसिक्स की थ्योरी को हमने बाउंड्री देने की कोशिश की है as per the syllabus mentioned by the governing site जो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करा रही है। इस साल एनआईटी जमशेदपुर इस सवाल को कंडक्ट करा रहे, इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करा रहे। तो इसमें जो Syllabus मेंशन है उसके आधार पे मैंने ये Syllabus बनाया। लेकिन जब हम एग्ज़ाम पेपर्स को देखते हैं जो प्रीवियस ईयर्स में आए हैं, तो उसमें हमें देखने को मिलता है कि ये सिर्फ इतनी सी बाउंड्री नहीं है, कई बार सवाल इसके दाएं बाएं भी चले जाते हैं, क्योंकि ये बहुत अम्ब्रेला टर्म है, इसके अंदर बहुत कुछ हो सकता है, इनकी ब्रांचेस निकाली जा सकती हैं। सीपीयू बोल देने भर से आप सीपीयू के बारे में क्या-क्या पढ़ने वाले हो, ये बहुत वास्ट हो सकता है। तो ये थोड़ा सा ट्रिकी Syllabus हो जाता है। होते ईजी हैं सवाल, अगर पता है तो आपका टाइम खराब नहीं होगा, पाँच सेकंड के अंदर आप आंसर दे दोगे, और नहीं पता है तो आप सोच सोच के तो इसका आंसर दे ही नहीं सकते हो, क्योंकि ये it is not a matter of calculation all the time. लेकिन ये जो Syllabus का पार्ट है ये तो ऐसा है कि तैयारी करके आप इसमें सारे सवाल सही कर सकते हो। ये है डेटा रिप्रेजेंटेशन का। इसमें खास तौर पे हमको पढ़ना होता है कि किसी डेटा को कंप्यूटर में किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। बात कर सकते हैं कैरेक्टर्स की, बात कर सकते हैं इंटीजर्स की, बात कर सकते हैं फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यूज़ की, रियल नंबर्स की, इनको कैसे इंटरनली रिप्रेजेंट किया जाता है उसके बारे में। नंबर सिस्टम इसके लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है। Binary system, octal system, hexadecimal system, decimal number system, ये जो अलग अलग नंबर सिस्टम्स हैं इनकी जानकारी होनी चाहिए। इनके बीच में कन्वर्जन करना भी आपको आना चाहिए, इनसे रिलेटेड बेसिक कैलकुलेशन भी करना आपको आना चाहिए। फिर यहाँ बाइनरी अर्थमेटिक की भी बात करेंगे, जिसके अंतर्गत आप बाइनरी में addition, subtraction, multiplication, division, modulus जैसे ऑपरेशंस को देखने वाले हैं, वंस कॉम्प्लीमेंट, टूस कॉम्प्लीमेंट को देखने वाले हैं। किसी भी नंबर सिस्टम में आपको अगर arithmetic addition, multiplication, division, subtraction ये करना होगा तो आप किस तरीके से करेंगे, इस तरह के सवाल हैं। Ones complement to twos complement या नाइन्स कॉम्प्लीमेंट, टेंस कॉम्प्लीमेंट, इन पर आधारित सवाल भी पूछे जाते हैं।
फिर यहाँ पर है नंबर रिप्रेजेंटेशन एंड रेंज, जो डेटा एक्चुअल में स्टोर होता है उसमें नंबर रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से किया जाता है, यानी क्या नंबर को सीधे तौर पे बाइनरी में कन्वर्ट किया जाता है या उसमें और भी कुछ टेक्निक को लगाया जाता है। तो इसमें मल्टीपल टेक्निक्स हैं, कुछ टेक्निक ज़्यादा एक्चुअल में यूज़ में आती हैं, कुछ टेक्निक ऐसी हैं जो थ्योरेटिकली बनी, कभी किसी कंप्यूटर में यूज़ भी हुई हो शायद, लेकिन उनका सिर्फ थ्योरेटिकल महत्व रह गया है, पर वो भी इस Syllabus में है, उनको हमको कवर करना होता है। रेंज भी हमें देखना पड़ता है कि किस रेंज का डेटा हम उतने मेमोरी स्लॉट के अंदर स्टोर कर पाते हैं, तो वो रेंजेस भी हमको देखनी होती है। फिर हमको समझना होता है लॉजिक गेट्स के बारे में, जिसके बारे में काफ़ी स्टूडेंट्स को पहले से भी पता होता है और काफ़ी कंफर्टेबल लगते हैं कि हाँ लॉजिक गेट्स क्या है। लेकिन जब लॉजिक गेट्स की बात आती है तो लॉजिक गेट से बनता है लॉजिक सर्किट, और इसके बारे में भी सवाल बनते हैं। यहाँ पर इक्विवेलेंट सर्किट आपको निकालने को आ सकता है या एक सर्किट के बेसिक फंक्शनिंग के बारे में पूछा जा सकता है, या फिर आपसे ट्रुथ टेबल से रिलेटेड सवाल भी आ सकता है, बुलियन अलजेब्रा से रिलेटेड सवाल आ सकता है, बुलियन एक्सप्रेशन, बुलियन फंक्शन से रिलेटेड सवाल बन सकता है। वेन डायग्राम और के मैप के बारे में भी यहाँ पर Syllabus में मेंशन किया गया है और इन पर बेस्ड भी सवाल आ सकते हैं। तो ये है हमारा कंप्यूटर अवेयरनेस का Syllabus. लेकिन ज़रा एक नज़र दौड़ाते हैं कि पिछले पाँच छः सालों में जो एग्ज़ाम हुए हैं उसमें कंप्यूटर में किस तरह के सवाल आए हैं, और इन इस Syllabus को अगर हम कैटेगराइज कर लें तो किस कैटेगरी से कितने सवाल आए हैं इसकी जानकारी भी हमको मिलती है। देखिए 2018 से शुरू करते हुए 2023 तक मैंने एक बाइफर्केशन किया हुआ है कि कंप्यूटर बेसिक से कितने सवाल आए। अब कंप्यूटर बेसिक क्योंकि काफ़ी बड़ा Syllabus है और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो ये एक कैटेगरी आपको काफ़ी हैवी दिखाई देगी और इससे हमेशा काफ़ी सवाल आते रहे। हालांकि 2019 में इसमें कोई सवाल नहीं आया था, लेकिन लगभग सभी सालों में आप देख सकते हैं कि इस पर सवाल ज़रूर बने हैं। और 2023 की बात करें तो उसमें तो 8 सवाल आए। एक बात और जानकारी आपके लिए अहम हो सकती है कि 2023 से पहले यानी पिछले साल के पहले तक 10 सवाल ही कंप्यूटर्स में आया करते थे, लेकिन पिछले साल से कंप्यूटर्स का वेटेज बढ़ाते हुए 20 सवाल कर दिया गया है। तो एक तो ये अहम जानकारी है और इस साल भी 20 सवाल आने वाले हैं। अब कंप्यूटर बेसिक्स जैसे 2018 में हम देख रहे हैं कि 2 सवाल आए, फिर 19 में 0, फिर 4, फिर 8, फिर 2, फिर 8। तो इसको तो हमें अच्छे से करना है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि इसकी Syllabus की बाउंड्री बहुत बड़ी है, तो इसके बाद भी हो सकता है कि अगर एक आध सवाल नहीं बन रहा है तो आपको यही वो सेक्शन होगा जिससे शायद एक आध सवाल नहीं बने। पर ये लक के ऊपर भी डिपेंड करेगा कि इस साल जो पेपर आता है उसमें किस तरह के किस लेवल के सवाल आपसे पूछे जाते हैं। बट हम काफ़ी Syllabus इसका कवर कर लेंगे, तो मुझे लगता है कि आप इसमें से काफ़ी सारे सवाल भी कर पाएंगे।
नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम मतलब वही binary, octal, hexadecimal, decimal system, इस पर भी लगभग हर साल सवाल आता रहा है। 2022 में एक भी सवाल नहीं आया था और पिछले साल एक सवाल आया है, तो हम उम्मीद कर सकते हैं। मैं एक, एक थोड़ा सा प्रेडिक्शन सिस्टम बनाता हूँ। अ, मैं नहीं कह रहा कि मैं कोई ज्योतिषी हूँ और मैं बहुत कंफर्म कह के कह रहा हूँ, लेकिन एक अंदाज़ा मैं लगा रहा हूँ एज अ टीचर कि 2024 में कितने सवाल आ सकते हैं। और बिल्कुल ऐसा ज़रूरी नहीं कि जो मैं कह रहा हूँ वही होगा, क्योंकि जो पेपर सेट कर रहे हैं वो किसी पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहे हैं, वो अपने हिसाब से Syllabus में से जो भी उन्हें क्वेश्चंस रखने हैं वो वो रखेंगे। तो हम ऐसा फिक्स तो नहीं कह सकते, लेकिन मुझे लगता है कंप्यूटर बेसिक से 100% सवाल आएंगे और कम से कम, कम से कम 6 सवाल तो इस सेक्शन से आने ही आने हैं। तो आप इसको तो अच्छे से प्रिपेयर करिए। नंबर सिस्टम में मुझे लगता है कि एक या दो सवाल तक आ सकते हैं, ज़्यादा सवाल इसमें नहीं आ रहे हैं, लेकिन एक दो सवाल तो इसमें आते ही हैं। फिर बाइनरी अर्थमेटिक में कभी भी बहुत सवाल नहीं आए हैं। और बाइनरी अर्थमेटिक का मतलब है दो बाइनरी नंबर को ऐड कर दो, दो बाइनरी नंबर को मल्टीप्लाई कर दो, इस तरह का नहीं आया है। तो मैं बहुत ज़्यादा इससे उम्मीद नहीं कर रहा हूँ और शायद इससे सवाल ना आए, हालांकि हम इसको भी Syllabus में कवर करेंगे ज़रूर। इसके बाद हम बात करते हैं नंबर रिप्रेजेंटेशन की। तो बेसिकली जो नंबर रिप्रेजेंटेशन है उसमें आ, हमें पढ़ना होता है कि कैसे किसी नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करके स्टोर किया जाता है, और वो स्टोर करते वक्त अगर वो साइंड नंबर है तो उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, प्लस है तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, माइनस है तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, वो तमाम चीज़ें इसमें हम लोग पढ़ते हैं। और इसमें आप देख रहे हैं कि दो हज़ार बीस और इक्कीस में सवाल नहीं पूछा गया, लेकिन बाकी हर बार सवाल पूछा गया है और पिछले साल तो चार सवाल इसमें से आए थे। तो मैं ये मान के चलता हूँ कि कम से कम दो से तीन सवाल इसमें आना बनता है, दो से तीन सवाल इसमें आ सकते हैं, तो इसको हम कंसिडर करके चलें। वेरियस कोडिंग टेक्निक ये Syllabus में ज़रूर है, लेकिन कभी भी इस पर सवाल नहीं आ रहे, पिछले छः साल में नहीं आ रहे। जैसे कि हम आस्की कोड की बात करते हैं या हम बीसीडी कोड की बात करते हैं, ग्रे कोड की, हम Syllabus में कवर करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा इसको भी हम वेटेज नहीं दे रहे हैं, इसमें मैं सवाल उम्मीद नहीं कर रहा हूँ कि आएगा। Logic gates and Boolean algebra पे डेफिनेटली सवाल आने हैं। आप देखिए हर साल सवाल आए 2021 को छोड़ के हर साल अच्छे खासे सवाल आए हैं, तो मैं इसमें इस बार तो उम्मीद कर रहा हूँ कम से कम छः सवाल इसमें बनने चाहिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन हो सकता है। अभी देखिए कितना हो चुका है, छः और छः बारह और पाँच सत्रह, तीन सवाल और बनने चाहिए, पर मुझे नहीं लगता कि के मैप से तीन सवाल आने वाले। मैं के मैप में एक सवाल ले लेता हूँ, तो अब दो सवाल कहाँ डिस्ट्रीब्यूट करूँ, तो दो सवाल डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है मुझे, तो मैं मान के चलता हूँ कि शायद एक मैं इधर बढ़ा सकता हूँ तो ये तीन कर दूंगा, एक मैं यहाँ पर भी बढ़ा देता हूँ तो इसको सात कर देता हूँ, एक और मैं बढ़ा सकता हूँ कहीं पर, तो मैं मान लेता हूँ कि बाइनरी अर्थमेटिक्स से शायद एक आध सवाल बन जाए। तो कुछ इस तरीके का वेटेज हमने डिस्ट्रीब्यूट कर लिया है कि इस साल के एग्जाम में आ सकते हैं, बट गॉड नोज यही होगा नहीं होगा, I am not sure, but experience के आधार पे और इस पैटर्न को स्टडी करते हुए मुझे लग रहा है कि इतना वेटेज मिलना चाहिए। बाकी तो जब एग्जाम होगा तो आप उसको टैली कर लीजिएगा। हम तो भाई ये पूरा का पूरा Syllabus कवर करेंगे, अगर यहाँ से भी कोई सवाल आ जाता है तो वो भी हमको बनेगा ही बनेगा, ये हमको कोशिश करनी है। सिर्फ इसमें थोड़ा सा मुझे डाउट है कि भाई हम पूरा Syllabus भी कवर करें लेकिन फिर भी दाएं बाएं से कोई सवाल आ जाए, लेकिन हम कोशिश तो ये करेंगे कि इसमें भी हमसे एक भी सवाल ना छूटे। तो बस आज के लिए मेरे ख्याल से इतना ही है। Syllabus की पूरी जानकारी मैंने दे दी है। अब हर दिन एक वीडियो आपको यहाँ पर मिलने वाला है। अगर आपने अभी तक इस कोर्स को रजिस्टर नहीं किया, इस कोर्स में रजिस्टर नहीं किया अपने आप को, तो रजिस्टर कर लीजिए। ये कोर्स है फ्री, यूट्यूब पर ही आपको इसके सारे वीडियोस मिलेंगे। लेकिन आपके लिए मैं बता दूं कि इसके नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स मतलब ये जो आपको मैं दिखा रहा हूं ये सब कुछ आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और उसके लिए लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप उस लिंक पर जाइए, अपने आप को एनरोल करिए। That is free of cost and you can use my platform where you can even download the notes, right. And definitely उस प्लेटफॉर्म पे और भी बहुत कुछ है, वो भी आप देख सकते हैं, लेकिन ये सब कुछ एब्सोल्युटली आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो I hope आप लोग तैयारी कर रहे होंगे जोर शोर से और आपको मेरे स्कोर से काफ़ी मदद मिले अपने स्कोर को इंक्रीज़ करने में और आप एक अच्छी रैंक ला सकें। तो ऑल द बेस्ट. लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन को भी प्रेस करिए और कमेंट देकर अपने सुझाव, अपनी शिकायत, अपने जो भी पूछना है डाउट वो पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye.